हमारी ये पहले से मांग रही है कि जो like-minded parties है सभी को साथ मिलके, क्योंकि आवाम भी यही चाहता है, like-minded parties को साथ मिलके चुनाव लड़ना चाहिए और ये हमारी कोशिश रही है। अ, हमारी ये भी कोशिश रही है कि Bihar में एक अच्छा विकल्प मिले। कल जो बयान आया RJD का वो थोड़ा ताजुब हमें भी हुआ था, क्योंकि अगर अलायंस पार्टनर में हम बात करते हैं तो कैमरे की आंख पे हम आपको ये करना वो करना नहीं करते हैं, हम लीडर टू लीडर बात करते हैं। और पहले जब एक पॉजिटिव बात एक नंबर की हो गई है और उसमें कोई एक आध सीट इधर उधर होती है तो लीडर टू लीडर बात होनी चाहिए। तो जो कल RJD के कुछ नेता का बयान आया वो सबको, सबको ताजुब वाला लगा था। हम चाहते हैं कि like-minded parties को साथ में रहना चाहिए, पर अगर किसी का कोई compulsion हो गया, हम चाहते हैं पर किसी के ऊपर कोई compulsion हो गया, और ये मैं मोदी को गुजरात से आता हूँ, अच्छे से जानता हूँ, किसी की कोई कमज़ोर कड़ी को दबा के कहेंगे कि इस पार्टी को परेशान करो, साथ ना रखो, वरना तुमको मैं ऐसे परेशान करूंगा, ऐसी किसी की मजबूरी हुई और अगर कोई तोड़ना चाहते हैं तो और बात है, तो हम भी हमारा कुछ न कुछ अच्छा option बना के अच्छे से Bihar में लड़ेंगे और Bihar की जनता के आशीर्वाद से वहाँ बोले Bihar बदले सरकार, वो जनता का आवाज़ है और उसी को Congress साथ में रह के एक अच्छे पॉजिटिव एजेंडा के साथ, और RJD हमारा पुराना अलायंस है, हम नहीं चाहते हैं पर उनकी कोई कमजोरी या मजबूरी होगी तो, और मैं नहीं मानता हूं लालू जी एक सुलझे हुए नेता है, एक्सपीरियंस पर्सन है। 2010 में, 2009 में Congress से अलग हुए, दोनों को नुकसान हुआ, पर RJD को ज़्यादा नुकसान हुआ था। 2009 में RJD के साथ अलायंस तोड़ दिया तो मेरे तो दो एमपी जीतते थे, दो एमपी जीते ही। 2010 में जो रिजल्ट आया वो सब सामने है। तो इसको देखते हुए like-minded parties secular vote का बंटवारा न हो और सब साथ में मिलकर लड़े, वो समय की, वक्त की मांग है।